हेलो नमस्ते, मेरा नाम प्रशांत है। सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद चैनल पाने के लिए। और आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, Indian Council Act 1909। देखो बहुत जगह आप इसको देखोगे Government of India Act भी लिखा हुआ है और बहुत जगह आपने देखा होगा Morley Minto reform 1909 भी बोलते हैं इसको। तो इन तीनों नाम में क्या डिफरेंस है या कोई डिफरेंस भी है, ये देखेंगे। और आज का लेक्चर थोड़ा सा लंबा हो जाएगा मुझे ऐसा लगता है। <clears throat> क्यों? क्योंकि बहुत डिटेल डिस्कशन मांगता है ये टॉपिक और बहुत इंपॉर्टेंट है। आप Constitutional History में one of the important topic है ये, चाहे आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या फिर आप लॉ में तो आना ही आना है, लॉ पढ़ रहे हो तो आपको लीगल हिस्ट्री में यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। आप जो Government of India Act 3 पढ़ते हो ना, वहाँ से एक क्वेश्चन तय होता है, आना ही आना आपके एग्जाम में। खैर आज हम लोग इस पर डिटेल डिस्कशन करेंगे। थोड़ा सा लेक्चर लंबा होगा तो आप क्या कर सकते हो, स्पीड बढ़ा लो। यूट्यूब पे स्पीड का ऑप्शन होता है ना, स्पीड बढ़ा लो और पिक्सल बढ़ा लो देखने में, ताकि आपको अच्छा लगे। हम लोग पढ़ने वाले Indian Council Act 1909। देखो आप ना पहले ये तीनों नाम देखो, है ना, इन तीनों नाम में डिफरेंस भी है क्या? सबसे पहले तो कोई डिफरेंस नहीं है। इन तीनों का नाम ये तीनों क्यों क्यों पड़ा है ये हम लोग थोड़ा सा देखते हैं। सबसे पहले Indian Council Act 1909 क्यों बोलते हैं ये देखो। ऑफिशियल नेम इसको हम लोग बोलते हैं Government of India Act 1909। और मॉर्ले मिंटो के द्वारा ये रिफॉर्म लाया गया था, इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं Morley Minto reform. ठीक है, देखो इंडियन काउंसिल एक्ट, सबसे पहले यहाँ पे देखो आप देख रहे होगे डेट, है ना, तो ये ये एक्ट कब आया था? 1909 पे, 1909 में ये एक्ट आया था। ये दिखा रहा है ये डेट, है ना, आज से लगभग एक सौ ग्यारह बारह साल पहले, हंड्रेड ईयर एगो, हाँ ठीक है। देखो और ये जो एक्ट है ना, किसके लिए आया था? काउंसिल्स के लिए। ये एक्ट किसके लिए लाया था? काउंसिल के लिए। कहाँ पे आया था? इंडिया में इंडियन काउंसिल के लिए ये एक्ट लाया गया था 1909 में। इतने आपको समझ में आ रहा है। अब यदि आपको काउंसिल समझ में नहीं आ रहा है तो मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले चलता हूं। आपने क्या पढ़ा था? गवर्नर जनरल जो पूरे इंडिया के लिए होता था, पूरे इंडिया के लिए जो गवर्नर जनरल होता था उसका एक काउंसिल होता था, लेजिस्लेटिव काउंसिल, और एक काउंसिल होता था एग्जीक्यूटिव काउंसिल, है ना। तो गवर्नर जनरल का जो पूरे इंडिया के लिए होता था उसका दो काउंसिल होता था, लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल। सेम इसी तरह से जो प्रोविंस है, जैसे कि आपको उस टाइम का इंडिया को देखो आप एक बार, एक बार 1909 में इंडिया कैसा था आप ये देख लो, ये एग्जैक्टली मैप 1907 का है। देखो तो ये बंगाल प्रोविंस हो गया, उसके बाद आगरा अवध हो गया यहाँ पे, ये आप पंजाब देखो, यहाँ पे सिंध देखो, बेसिकली इसको हम लोग बोलते थे वेस्टर्न प्रोविंस बोलते थे। उसके बाद ये देखो बॉम्बे प्रोविंस देखो, मद्रास प्रोविंस देखो, सेंट्रल प्रोविंस देखो, ये प्रोविंस था और ये पूरा ये देख रहे हो आप, ये इंडिया है। और हर एक प्रोविंस के लिए उसका गवर्नर होता था और गवर्नर का भी लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल होता था। इतना अपने को पता है। तो ये जो एक्ट आया था उस टाइम पे 1909 में जो एक्ट आया था, 1909 में जो एक्ट आया था, 1909 में जो ये एक्ट आया था, इस काउंसिल के लिए आया होगा, लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल। उसी तरह से प्रोविंशियल का है लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव, क्योंकि नाम में ही क्लियर है ना ये एक्ट किसके लिए आया है, काउंसिल के लिए आया है, बस कहानी खत्म।
अब देखो इसका नाम Government of India act क्यों बोलते हैं, है ना। <clears throat> देखो ये जो एक्ट है, पहली बात ये एक्ट इंडिया का, ये ब्रिटिश पार्लियामेंट, उस टाइम जो हम लोग ब्रिटिश के अंदर थे, ब्रिटिश इंडिया थे हम लोग, तो ये एक्ट ब्रिटिश पार्लियामेंट से आया था। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट से किसके लिए आया था, किसको रिफॉर्म करने के लिए, किसमें सुधार करने के लिए एक्ट आया था? तो ये एक्ट आया था Government of India को सुधारने के लिए, Government of India में रिफॉर्म करने के लिए, हमारे यहाँ जो गवर्नमेंट मिशनरीज चल रहा था उसमें सुधार करने के लिए ये एक्ट आया था। तो इंडिया में जो एक्ट, इंडिया का जो गवर्नमेंट था उसको हम लोग बोलते थे Government of India. तो Government of India के लिए ये एक्ट आया था 1919 में। एक चीज मैं आपको यहाँ पर बता दूं, कोई भी एक्ट क्यों आता है कभी सोचे हो? हिस्ट्री आप जब भी पढ़ते हो ना, क्वेश्चन करो अपने मन में, आखिर ये क्यों, कब, कहाँ, कैसे, जब सवाल करोगे तो आपको पढ़ने में मन लगेगा। चलो मैं एक क्वेश्चन करता हूं कि ये एक्ट क्यों आता है भाई, मेरे मन में एक सवाल आया, ये एक्ट क्यों आता है, कोई भी कानून क्यों बनता है? देखो समाज में बहुत सारा प्रॉब्लम होता है, उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए एक्ट बनाया जाता है, जनरली कानून बनाया जाता है। जैसे मान लो कि बहुत ज्यादा रोड पे एक्सीडेंट हो रहा है तो उसको ठीक करने के लिए एक कानून हम लोग बना दिए, motor vehicle act. Motor vehicle act बनाने के बाद थोड़ा सा एक्सीडेंट कम हुआ। तो इसी तरह से कोई भी जो प्रॉब्लम होता है उसके सॉल्यूशन के लिए हम लोग कानून बनाते हैं। तो इंडिया में एडमिनिस्ट्रेशन करने में Government of India में कुछ प्रॉब्लम दिख रहा होगा उस टाइम पे ब्रिटिश इंडिया को, ब्रिटिश पार्लियामेंट को जो इंग्लैंड में बैठी थी, तो उसको ठीक करने के लिए, उसमें सुधार करने के लिए, उसमें रिफॉर्म करने के लिए ये एक्ट आया, Government of India act 1909। ये दोनों नाम क्लियर हो गया आपको। उसके बाद लिखा हुआ Morley Minto reform, ये क्यों लिखा हुआ, बस दो मिनट में मैं आपको बताऊंगा। इस एक्ट को हम लोग Morley Minto reform 1909 क्यों बोलते हैं, क्योंकि मैं दो मिनट में आपको नीचे बताने वाला हूं, ठीक है। देखो इस एक्ट के जस्ट आने से पहले हमारे इंडिया में आया था Indian Council Act 1892, जिस पे ऑलरेडी वीडियोस अवेलेबल है। आप चैनल पे जाओ, Constitutional History का प्लेलिस्ट जाके चेक कर सकते हो और वहां से आप पढ़ सकते हो। देखो यदि आपको ये एक्ट पढ़ना है तो आपको 1892 वाला जो एक्ट है वो थोड़ा क्लियर होना चाहिए। 1892 का यदि एक्ट आपका क्लियर है तो ये समझ में आपको अच्छे से आएगा, पहली बात। दूसरी बात, आपको पता चलेगा तो एक सीक्वेंस कंटिन्यूटी जो आपने डेवलप करा है वो आपका कंटिन्यूटी चलेगा तो आपको पढ़ने में मन लगेगा। अदरवाइज आपको थोड़ा सा बोर फील हो सकता है, लेकिन मैं ट्राई करूंगा कि आपको बोर फील ना हो। हिस्ट्री है तो थोड़ा सा आपको थोड़ा सा हो जाता है हिस्ट्री में, लेकिन कोई नहीं, चलो हम लोग इसको थोड़ा सा अच्छे से पढ़ेंगे। देखिए आप हिस्ट्री जब भी पढ़ते हैं तो आप एक प्रॉपर टाइमलाइन पे जब पढ़ेंगे ना तो आपको पढ़ने में ईजिली भी होगा, आपको समझ में भी आएगा कि कहानी कब की है, बात कब का चल रहा है। तो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं कहानी 1909 का।
आपको 1909 का यदि कहानी समझना है तो इससे पहले क्या हुआ ये थोड़ा सा आपको आइडिया होना चाहिए, है ना। इससे पहले क्या हुआ ये यदि आपको आइडिया हो गया तो 1909 आपके लिए पढ़ना, 1909 आपके लिए पढ़ना इजी हो जाएगा। ये एक्ट को समझना इजी हो जाएगा। इससे पहले का इंडिया कैसा था और इस एक्ट में कैसा हुआ ये इजी हो जाएगा आपके लिए। तो आपको ये समझना चाहिए 1909 से पहले इंडिया कैसा था। जब ये आप समझ जाओगे आपके लिए ये चैप्टर इजी हो जाएगा। देखो, आपने पढ़ा था 1853 में चार्टर एक्ट आया था, और इस चार्टर एक्ट आने के बाद, इस चार्टर एक्ट के आने के बाद जो गवर्नर जनरल होते थे, गवर्नर जनरल का दो काउंसिल बन गया था, एग्जीक्यूटिव काउंसिल और लेजिस्लेटिव काउंसिल। जो मैंने अभी स्टार्टिंग में बात की थी ना काउंसिल, वो काउंसिल सबसे पहले कब बना था? चार्टर एक्ट ऑफ 1853 लाके, और लेजिस्लेटिव काउंसिल बना के 6 मेंबर डाल दिया गया था। उसके बाद 1857 में रिवोल्ट हुआ, उसके बाद 1858 में Government of India act आया था। ये सब का वीडियोस चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल है, आप जाके देख सकते हो। और अभी जितना मैं पढ़ाऊंगा, जो भी पढ़ाऊंगा, इसका पीडीएफ मैं Telegram चैनल पर डाल दूंगा और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। देखो 1858 में क्या हुआ था, आप याद करो, Government of India act लाके क्या करा गया था, जो ईस्ट इंडिया कंपनी का रोल था उसको खत्म कर दिया गया था और ब्रिटिश क्राउन डायरेक्ट रूल करेगी इंडिया को, ये आपने पढ़ा था। उसके बाद आपने क्या पढ़ा था, दो इंपॉर्टेंट पोस्ट बनाया गया था, secretary of state for India, दूसरा वाइसराय ऑफ इंडिया, है ना। आप ये देखे थे। यहां पे क्या आप देखे थे, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो बनाया गया था फॉर इंडिया, ये जो पोस्ट बनाया गया था सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, ये पोस्ट को असिस्ट करने के लिए 15 मेंबर का काउंसिल बनाया गया था। और ये कहाँ होते थे, इंग्लैंड में होते थे ना, याद है ना आपको, ये लंदन में ये होता था। I hope आपको ध्यान में हो, ये पोस्ट लंदन में बैठ के ब्रिटिश कैबिनेट का, ये मतलब ब्रिटिश पार्लियामेंट का कैबिनेट का एक जो भी बोल लो आप मिनिस्टर्स होता था, वही बन जाता था सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। तो खैर ये वहां पे पोस्ट होता था। ये मैं क्यों बता रहा हूं, ये आपको लास्ट में पता चलेगा। देखो इसमें 15 मेंबर होता था, मैं अभी ही बता देता हूँ, वो 15 मेंबर होते थे ना, तो ये जो एक्ट आया 1909, ये एक्ट लाने के बाद ये 15 मेंबर का जो इनका काउंसिल था उसमें से एक मेंबर, दो मेंबर ऐड करा गया, इंडियन दो मेंबर को अपॉइंट करा गया। इस, इस 15 मेंबर का काउंसिल में दो इंडियन मेंबर को ऐड करा गया, अपॉइंट करा गया इस एक्ट के बाद। तो इसीलिए मैंने आपको यहाँ पे इसका जिक्र किया। खैर देखो, उसके बाद हम लोग क्या पढ़े थे, Indian Council Act 1861, और इसमें आपने क्या पढ़ा था, Indian Council Act 1861 आपने ये पढ़ा था। फिर यहाँ पे पढ़ा था गवर्नर जनरल का दो council, legislative council, executive council, और लेजिस्लेटिव काउंसिल को हम लोग बोलते थे सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल। और इसमें कितना मेंबर था, 6 से 12। आप स्टार्टिंग में क्या पढ़े थे, 6 मेंबर, अब हो गया 6 से 12 1861 में। फिर आप देखोगे 1892 में जो ये एक्ट आया उसमें क्या हो जाता है, मेंबर जो है 6 से 12 था ना 1861 में, तो 1892 में क्या हो जाएगा, ये मेंबर बढ़ के हो जाएगा 10 टू 16। अब इसमें लेजिस्लेटिव काउंसिल में कितने मेंबर हो जाएंगे, 10 से 16, 10 टू 16 मेंबर हो जाएंगे। और यही जो 10 टू 16 मेंबर है स्टैंड कर जाएगा और इनलार्जमेंट हो जाएगा लेजिस्लेटिव असेंबली में 1900, अभी जो हम लोग पढ़ने वाले हैं 1909 के एक्ट के बाद, और ये मेंबर बढ़ के कितना हो जाएगा, 60। कितना हो जाएगा भाई, लेजिस्लेटिव काउंसिल में 1909 में मेंबर हो जाएगा 16। आप इसको ध्यान रखिएगा। चलो इसके बीच में ना एक दो बातें और मैं आपको बता देता हूँ। ये तो आपने देख लिया कि 1861 में लेजिस्लेटिव काउंसिल में 6 से 12 मेंबर थे। उसके बाद आपने देखा, अ, Indian Council Act 1892 के बाद 10 से 16 मेंबर, और इंडियन काउंसिल एक्ट में 60 मेंबर हो गए, 60 मेंबर हो गए। आई होप यहाँ तक क्लियर होगा। अब देखो 1850, eighteen, eighteen eighty five में इंडियन नेशनल कांग्रेस फॉर्म हुआ, मैं आपको बताते जाता हूँ, ठीक है। और 1892 में इंडियन काउंसिल एक्ट आया। उसके बाद 1906 में दो इंपॉर्टेंट इवेंट होता है, एक होता है शिमला डिप्यूटेशन होता है, दूसरा देखोगे आप मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन होता है। शिमला डिप्यूटेशन कब होता है, 1906 अक्टूबर में होता है, और उसके बस कुछ दिन बाद ही मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन होता है 1906 में। ये मैं अभी क्यों बता रहा हूं, थोड़ी देर बाद आपको समझ में आएगा। फिर उसके बाद 1909 का एक्ट आता है, और फिर फाइनली 1919 में, 1919 में Government of India act आता है, और इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। अभी हम लोग 1909 के बारे में बात करने वाले हैं। तो <clears throat> देखो हम लोग अभी तक क्या-क्या पढ़ चुके हैं, एक्ट के बारे में पढ़ लिए, और हम लोग क्या पढ़ लिए, अ, उस टाइम पे इंडिया कैसा था आपने ये पढ़ लिया, उस टाइम पे इंडिया कैसा था। उसके बाद हम लोग क्या पढ़ लिए, अ, प्रोविंस काउंसिल, कुछ कुछ एक्ट के बारे में हम लोग पढ़ लिए। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं उस टाइम पे जो इंडिया का गवर्नमेंट था, है ना, इंडिया का गवर्नमेंट को कंट्रोल कौन कर रहा था, है ना। तो इंडिया को कंट्रोल करने के लिए दो सबसे इंपॉर्टेंट अथॉरिटी के बारे में आपको पता होना चाहिए। उस टाइम पे दो इंपॉर्टेंट अथॉरिटी था, secretary of state and viceroy. Secretary of state उस टाइम पे हम लोग देखो पढ़ रहे हैं, हम लोग कब की कहानी पढ़ रहे हैं, 1909। आपको ना इस टाइम का बात पता होना चाहिए 1909 पे इंडिया कैसा था। तो इंडिया जो Government of India है उस टाइम पे इंडिया का जो गवर्नमेंट था उसको हम लोग बोलते थे Government of India, उसको कंट्रोल कौन करता था, secretary of state and viceroy. ये दो इंपॉर्टेंट पोस्ट था। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का 15 मेंबर का काउंसिल था इनका, और उसी तरह से वाइसराय का भी दो काउंसिल होता था, executive council and legislative council. ध्यान यहाँ पे ये दो 1909 तक, मतलब इससे पहले, इससे पहले तक, इसके बाद तो मेंबर ऐड हो जाता है, इससे पहले तक कोई इंडियन इस काउंसिल में मेंबर नहीं था, ठीक है, और ना ही एग्जीक्यूटिव काउंसिल में कोई इंडियन मेंबर था 1909 तक, आप ध्यान रखना।
अब मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, ठीक है। और इस टाइम सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन थे? जॉन मॉर्ले। और वाइसराय कौन थे? लॉर्ड मिंटो, ठीक है। और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ज्यादा बड़ा पोस्ट होता था एज कंपेयर टू वाइसराय, ठीक है। तो ज्यादा अथॉरिटी किसके पास हो गया? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, एंड कम हो गया किसी, इसलिए हम लोग इस एक्ट को बोलते हैं मॉर्ले एंड मिंटो। इसलिए पहले मॉर्ले का नाम लिया जाता है। यदि आप मिंटो भी बोलो, मिंटो मॉर्ले, तो ऐसा कुछ गलत नहीं है, बट जनरली ज्यादातर बुक में आप देखोगे मॉर्ले मिंटो लिखा हुआ रहता है। इसलिए लिखा हुआ रहता है क्योंकि मॉर्ले का जो अथॉरिटी है ना वो ज्यादा है, पोस्ट बड़ा है, इसलिए। खैर, इस टाइम Government of India को कौन रूल कर रहे थे? ये दोनों Lord Minto and Lord Morley. इसीलिए हम लोग इस एक्ट को बोलते हैं Morley Minto reform. और बहुत सारा इनके द्वारा इसमें सजेशन करा गया था, इसीलिए इनका नाम इस एक्ट को बोला जाता है। इनके द्वारा ये सब सुधार करा गया, सब रिफॉर्म करा गया, इसलिए इनका नाम चलता है, इसीलिए इनका नाम जनरली यूज होता है। क्योंकि इस एक्ट को, मतलब कौन सा एक्ट को भाई, 1909 का जो एक्ट है, इस एक्ट को ड्राफ्ट करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किए थे ये दोनों, इसीलिए इनका नाम यूज होता है। आप इसको ध्यान रखिएगा। इन दोनों का टाइम पीरियड भी लगभग सेम ही था। चलो यहाँ तक हम लोग पढ़ लिया। अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं सिर्फ। अभी हम लोग हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में जाएंगे, फिर देखेंगे इस एक्ट में क्या-क्या प्रोविजन था, इस एक्ट में क्या-क्या सुधार हुआ, क्या-क्या चेंजेस हुआ, ये हम लोग देखेंगे। देखो अब थोड़ा सा कहानी हम लोग आगे पढ़ते हैं। हम लोग पढ़ लिए Government of India में किसका क्या कंट्रोल था, सब कुछ पढ़ चुके हैं। अब हम लोग ये पढ़ेंगे सर ये एक्ट आया क्यों, Indian Council Act, ये जो 1909 का एक्ट है ये आया क्यों इंडिया में, है ना। एक ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ये एक्ट आया क्यों इंडिया में, है ना, <clears throat> ये पढ़ेंगे। फिर हम लोग ये पढ़ेंगे इस एक्ट का नीड क्या था भाई, रीजन क्या था, नीड क्यों था, ये एक्ट क्यों लाना पड़ा, हम लोग ये पढ़ेंगे। फिर देखो ये एक्ट फाइनली फिफ्टीन, किधर गया पेन, 15 में 1909 को ये पास हो जाता है, कहाँ पे, ब्रिटिश पार्लियामेंट दोनों हाउस में। उसके बाद एसेंट, रॉयल एसेंट मिल जाता है कब, ट्वेंटी फिफ्थ में। ये इतना डेट आपको ध्यान नहीं रखना है। और फर्स्ट ऑफ जैन 1910 को ये एक्ट फोर्स में हो जाता है, ऑपरेशन हो जाता है, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे भाई रीजन ये एक्ट क्यों लाया गया, और हम लोग पढ़ेंगे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, ठीक है। आखिर ये एक्ट जो लाया गया इसके पीछे का क्या क्या रीजन था, क्या कारण था, ये एक्ट क्यों लाया गया, ये हम लोग पढ़ेंगे। और इससे पहले कौन सा एक्ट आया था भाई, इससे पहले आया था, आप इसको ध्यान रखना, इससे पहले आया था Government of India Act 1892, ठीक है, उसको आपको ध्यान रखना है। और प्रीवियस क्लास में मैंने बहुत डिटेल में उसको डिस्कशन किया है। जब मैं आगे बताऊंगा तो थोड़ा सा आपको पिछले एक्ट के बारे में भी बताऊंगा, तभी तो आपको समझ में आएगा आगे कि क्या क्या चेंजेस हुआ, वो थोड़ा सा मैं डिस्कस करके फिर मैं इस एक्ट में चलूंगा, ठीक है।
चलो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखेंगे हम लोग। तो ये एक्ट आप हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ये समझो, ये एक्ट आया है 1909 में, तो उससे पहले कहानी हम लोग पढ़ेंगे 1905 में, 1905 <clears throat> 1905 में। 1905 में क्या होता, वन बाय वन करके मैं दो तीन रीजन एकदम जल्दी जल्दी बता के निकलता हूं ताकि हम लोग जल्दी से जल्दी कवर कर सके पूरा लेक्चर को। और इन्हीं पे मैं थोड़ा स्लो ही पढ़ाता हूं तो आपको अच्छा ही रहेगा। <clears throat> देखो थोड़ा जल्दी जल्दी करेंगे हम लोग, है ना। तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखो, 1909 में, 1909 में जो एक्ट आया उससे पहले क्या क्या चेंजेस हुआ यहाँ पे वो देखेंगे। देखो 1905 में यहाँ पे गवर्नर कौन थे, गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कर्जन। इनके द्वारा क्या करा जाता है, बंगाल का पार्टीशन कर। ये जो पूरा आप बंगाल देख रहे हो, इस बंगाल का पार्टीशन 1905 में, 1905 में, 1905 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा इसका विभाजन कर दिया जाता है, बांट दिया जाता है। किधर में, वेस्ट बंगाल में एंड ईस्ट बंगाल। देखो ये eastern Bengal and West Bengal दोनों में पार्टीशन कर दिया जाता है बंगाल को। और ये जो पार्टीशन होता है ना, किसके बेस पे होता है, किस ग्राउंड पे इसको करा जाता है, रिलीजियस ग्राउंड पे, ठीक है। और ऐसा कहा जाता है कि ईस्ट साइड में, ईस्टर्न साइड में Muslims मेजोरिटी हैं, तो इधर चलो भैया Muslims का, इधर हिंदू का कर दो। ऐसा करके ये लोग रिलीजन के ग्राउंड पे, रिलीजन के बेसिस पे बंगाल को डिवाइड कर दिए थे। जैसे ये लोग बंगाल को डिवाइड करते हैं लॉर्ड कर्जन के द्वारा, जब ये बंगाल का डिवीजन होता है, बंगाल को बांट दिया जाता है, डिवाइड कर दिया जाता है, इसके बाद बंगाल में बहुत जगह अपराइजिंग होता है ब्रिटिश के अगेंस्ट, बहुत जगह रेवोल्यूशनरीज एक्टिविटी स्टार्ट हो जाता है, एंटी ब्रिटिश मतलब एंटी ब्रिटिश फीलिंग यहाँ पे बहुत तेज़ी से बढ़ने लगता है। ब्रिटिश के अगेंस्ट लोगों में आ, क्या बोल सकते हो आप, आ, मतलब ब्रिटिश को हेट करने लगते हैं लोग, हेट तो ऐसे ही करते ही थे, एंटी ब्रिटिश फीलिंग जगने लगता है यहाँ पे लोगों में। जो इंडियन नेशनलिज्म है, हम लोग में जो देश प्रेम था, देश के प्रति प्रेम जो था, नेशनलिज्म क्या था, देश के प्रति प्रेम, राष्ट्र के प्रति प्रेम को ही हम लोग बोलते हैं नेशनलिज्म। तो ये जो नेशनलिज्म का फीलिंग था हम इंडियंस के बीच में बहुत तेजी से बढ़ने लगा। आ, ये आप कह सकते हो जो नेशनलिज्म का टाइड था, जो वेव था, वो बहुत तेजी से बड़ा हो रहा था। और उसके बाद जैसे कि बंगाल का पार्टीशन होता है, यहाँ पे स्वदेशी मूवमेंट भी स्टार्ट हो जाता है, 1905 से 1906 तक चलता है। आपको ये सब पता है, आई होप आपने हिस्ट्री में ये सब पढ़ के रखा है प्रीवियस क्लास। आप देखो हम लोग यहाँ पे ना लॉ के स्टूडेंट हैं हम लोग, तो लॉ के तरफ से पढ़ेंगे हम लोग, इतना ज़्यादा हिस्ट्री में नहीं इन्वॉल्व होंगे। हम लोग देखेंगे थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, फिर हम लोग के लिए इंपॉर्टेंट क्या होता है, प्रोविज़न क्या क्या आया इस एक्ट में, है ना। तो इसलिए हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा फोकस किस पे करेंगे, प्रोविज़न पे। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड समझने के लिए हम लोग पढ़ते हैं कि हाँ क्यों क्या ये रीजन था इस एक्ट का आने के पीछे? तो ये एक रीजन था पार्टीशन, जिसके बदले स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट हो गया। आपको पता है ना, फॉरेन गुड्स बाइकआउट कर रहे थे, ये सब बहुत जगह रिवोल्यूशन होने लगा, ये सब सब आपको पता है। उसके बाद आपने क्या पढ़ा था, इंडियन नेशनल कांग्रेस में डिवीजन हो जाता है, सूरत स्प्लिट 1907 में पढ़े थे, जिस जब आप पढ़े थे ना उसमें मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट दोनों अलग हो जाते हैं, थोड़ा सा लरम दल गरम दल, ये सब सब आपने बहुत पहले भी पढ़ के रखा होगा अपना, आई होप, है ना। चलो इसको मैं तो अभी हम लोग देख लिए एक पार्टीशन हुआ बंगाल का। फिर उसके बाद देखिए कि इसमें कांग्रेस में डिवाइड हो जाता है, कांग्रेस डिवाइड हो जाता है दो ग्रुप में, मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट में। उसके बाद दो ग्रुप थे इंडिया में। <clears throat> ये थोड़ा सा यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपको ध्यान देने वाली बात है, शिमला डिप्यूटेशन। शिमला डिप्यूटेशन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद देखोगे गोपाल कृष्ण गोखले, <clears throat> ये दो ग्रुप थे। आ, ये क्या होता है, सबसे पहले देखो हम लोग देखते हैं एक मुस्लिम एलिट क्लास थे। डिप्यूटेशन क्या होता है, बेसिकली ग्रुप ऑफ पीपल को हम लोग बोलते हैं, ठीक है। ये ग्रुप ऑफ पीपल थे और इसको लेड कौन कर रहे थे, आगा खान। इसको लेड कौन कर रहे थे, एक देखो मान लो ऐसे करके हम लोग बनाते हैं, ये थर्टी फाइव पीपल्स का ग्रुप था। इसी ये लोग कहाँ गए थे, शिमला। कहाँ गए थे भाई, शिमला। अब शिमला जाके क्या कर रहे थे ये तो लोग, स्नोफॉल देखने गए थे? नहीं, ये लोग किसके पास गए थे भाई, उस टाइम पे हमारे यहाँ वाइसराय कौन था, और हम लोग बात कब की कर रहे हैं, 1906। और आपने क्या पढ़ा था थोड़ी देर पहले, 1905 में यहाँ से लॉर्ड कर्जन जाते हैं और यहाँ पे वाइसराय बन के कौन आते हैं, लॉर्ड मिंटो। कौन यहाँ पे वाइसराय बन के आते हैं, लॉर्ड मिंटो। तो ये जो एक ग्रुप था, शिमला जाते हैं ये लोग, और ये बेसिकली कौन थे, मुस्लिम्स एलिट क्लास के लोग थे, ये लोग पढ़े लिखे व्यक्ति थे, ठीक है। तो ये लोग जाते हैं मिंटो के पास, मिलते हैं और ये डिमांड रखते हैं separate electorate का, Muslims के लिए separate electorate का डिमांड रखते हैं। थोड़ी देर बाद मैं आपको बताने वाला हूँ क्या ये लोग बेसिकली चाहते थे, पॉलिटिक्स में इनका रिप्रेजेंटेशन हो, Muslims का रिप्रेजेंटेशन हो पॉलिटिक्स में, ये डिमांड कर रहे थे मिंटो के पास शिमला जाके करते हैं और बोलते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन में रिफॉर्म हो, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म हो, ये डिमांड करते हैं, ठीक है। फिर इसी तरह से गोपाल, आप देखोगे आगे एक व्यक्ति और थे गोपाल कृष्ण गोखले, और ये जाके कहाँ जाते हैं, ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पास जाते हैं, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पास जाते हैं और क्या डिमांड करते हैं कि भैया जैसे तुम देखो उस टाइम पे दो तीन ब्रिटिश कॉलोनी और जैसे ऑस्ट्रेलिया था, कनाडा था, ये सब ब्रिटिश कॉलोनी था, वहाँ पे ये लोग क्या कहते सेल्फ गवर्निंग सिस्टम वहाँ पे स्टार्ट किए थे। तो ये जाके गोपाल गोपाल कृष्ण गोखले जो थे ये लंदन जाते हैं, वहाँ पे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होता था, तो उनके पास जाके ये डिमांड करते हैं कि भैया जैसे तुम अदर ब्रिटिश कॉलोनी में सेल्फ गवर्निंग सिस्टम स्टैब्लिश किए हो, ऐसे यहाँ पे इंडिया में भी कर दो, ये सिस्टम स्टार्ट कर दो। तो ये सब कुछ डिमांड्स था, यहाँ पे ग्रुप था, जैसे आपने देखा ये सब कुछ इंडिया में चल रहा था, लोग डिमांड कर रहे थे। <clears throat> अब हम लोग थोड़ा सा चलेंगे, आपने तो दो तीन चार, अ, बैकग्राउंड देख लिया, समझ लिया, अ, आईएनसी का, सॉरी हाँ मुस्लिम लीग का। अच्छा ये भी थोड़ा देख लो, यहाँ पे तो मैंने नहीं बताया ना। हाँ देखो ये जो, ये जो कहानी आपने यहाँ पे देखा, इसके जस्ट कुछ दिन बाद ही मुस्लिम लीग का भी फॉर्मेशन होता है। मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन होता है कब? थर्टी दिसंबर उन्नीस सौ छः, नाइनटीन जीरो सिक्स का ऑलमोस्ट लास्ट डे जाके मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और ये डिप्यूटेशन कब हुआ था? नाइनटीन जीरो सिक्स में। ये जो मैंने आपको बताया ना, ये सिमिलर डिप्यूटेशन पाकिस्तान में, अ, जब आप, मैं ऐसे यूट्यूब पे वीडियोस देख रहा था, मुझे याद है आज से लगभग एक डेढ़ साल पहले, तो वहाँ पे एक पाकिस्तानी वीडियोस मेरे सामने आ गया। तो मैंने चैनल देखा नहीं कि वो पाकिस्तानी है, और वहाँ पे इतना बड़ा चढ़ा के ये लोग बता रहे थे, क्योंकि उनके लिए तो इम्पोर्टेंट हो गया ना ये पाकिस्तानी, क्योंकि, आ, आपको पता है जब हिस्ट्री आपने पढ़ा होगा तो कैसे क्या हुआ, पाकिस्तान का डिवीज़न क्यों हुआ, क्या रीज़न है, सब पता है आपको। तो ये जो इवेंट है हिस्ट्री में शिमला डिप्यूटेशन, ये उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन वहाँ से होता है, मुस्लिम लीग ही जाके फॉर्म करते हैं पाकिस्तान। खैर चलो उधर नहीं जाते हम लोग अभी। <clears throat> अभी हम लोग दो तीन कुछ देख, दो तीन रीजन देख चुके हैं, अभी बैकग्राउंड तैयार हो चुका है हमारा। एक और बैकग्राउंड में हम लोग ऐड करेंगे अभी किसको, टाइम कितना हो गया, हम लोग अभी बैकग्राउंड में ऐड करने वाले हैं इंडियन काउंसिल एक्ट 1892। देखो इस एक्ट के जस्ट आने से पहले इंडियन काउंसिल एक्ट आया था। ये भी एक्ट किसके लिए आया होगा? काउंसिल के लिए आया होगा, काउंसिल में चेंजेस करने के लिए। तो ये एक्ट ला करके क्या करा गया था, 10 से 12 मेंबर कर दिया गया था, आपको ध्यान में है, सब कुछ याद है। एग्जीक्यूटिव काउंसिल में कोई चेंजेस नहीं हुआ था ये एक्ट आने के बाद। लेकिन 1909 का जो एक्ट आएगा इससे एग्जीक्यूटिव काउंसिल में चेंजेस होगा, देखना आप। और ये एक्ट जो आया था नाइनटीन नाइनटी, अ, 1892 का, इससे लेजिस्लेटिव काउंसिल जो प्रोविंशियल लेवल पे था उसमें भी चेंजेस हुआ था, लेकिन एग्जीक्यूटिव काउंसिल में कोई चेंजेस नहीं हुआ था। लेकिन आप 1909 का एक्ट देखोगे तो लेजिस्लेटिव काउंसिल में चेंजेस होता है। कैसे, हम लोग थोड़ी देर में देखेंगे, है ना। <clears throat> चलो आई होप आपको थोड़ा सा इंडियन काउंसिल एक्ट भी रिकॉल हो गया होगा। और आपने देखा था 1892 का जो एक्ट था, 1892 के एक्ट में इलेक्शन, अ, इनडायरेक्ट इलेक्शन इंट्रोड्यूस तो हो गया था, लेकिन उस एक्ट में 1892 के एक्ट में कहीं नहीं लिखा हुआ था इलेक्शन, लेकिन इनडायरेक्ट इलेक्शन इंट्रोड्यूस हो गया था। आपने पढ़ा था ना, म्यूनिसिपैलिटी से, लोकल बॉडी से चुन के भेजते थे ऊपर, आपको याद होगा प्रोविंशियल काउंसिल में, प्रोविंशियल काउंसिल से कहाँ जाते थे ये लोग, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में। खैर तो इनडायरेक्ट इलेक्शन इसमें स्टार्ट हो गया था, लेकिन एक्ट में कहीं नहीं लिखा गया था। लेकिन आप जब ये पढ़ोगे 1909 का एक्ट, यहाँ पे क्लियरली लिख दिया जाएगा कि <clears throat> चलो एक बारी मैं आपको रिकॉल करा देता हूँ। गवर्नर जनरल लेजिस्लेट सेंट्रल लेवल पे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया होते थे और प्रोविंशियल लेवल पे सिर्फ सिर्फ गवर्नर होते थे। गवर्नर जनरल का दो काउंसिल होता था, legislative council and executive council. और लेजिस्लेटिव काउंसिल को सेंट्रल लेजिस्लेचर, सेम गवर्नर के दो काउंसिल होते थे, लेजिस्लेटिव काउंसिल जिसको हम लोग प्रोविंशियल लेजिस्लेचर बोलते थे। ये मैं बार बार इसीलिए बोलता हूँ, बहुत लोगों को इसमें प्रॉब्लम आता है, उनको समझ में नहीं आता लेजिस्लेटिव काउंसिल एग्जीक्यूटिव काउंसिल क्या चल रहा है भाई बात। इसलिए मैं बार बार इस पे दबाव डालता हूँ, बार बार मैं क्या बोलते हैं उसको जोर डालता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए, है ना। तो हम लोग ये पढ़ेंगे इस act Indian council act 1909 लाने के बाद क्या-क्या चेंजेस होगा लेजिस्लेटिव काउंसिल में, लेजिस्लेटिव काउंसिल सेंट्रल लेवल पे, लेजिस्लेटिव काउंसिल प्रोविंशियल लेवल पे, और हम लोग फिर देखेंगे कि क्या-क्या एग्जीक्यूटिव काउंसिल में चेंजेस होगा, ये पढ़ेंगे, ठीक है। तो डिटेल्ड करेंगे अभी हम लोग इसको। आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ रहा होगा। देखो इंडियन काउंसिल एक्ट का सबसे मेन पॉइंट यहाँ से स्टार्ट होगा, प्रोविजन। तो अब हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, Indian Council Act 1909 का प्रोविजन पढ़ने वाले हैं, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको आंसर में ये लिखना, ये नहीं लिखोगे तो क्या लिखोगे, ये भी है। खैर, तो देखो सबसे पहला प्रोविजन क्या था, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल का साइज बड़ा कर दिया गया था। अब साइज बड़ा कर देने का मतलब ये नहीं छोटू सा था बड़ा कर दिया, ये नहीं। इसका मतलब ये था कि इससे पहले कौन सा एक्ट था ये बताओ, 1909 से पहले यहाँ पे कौन सा एक्ट आया था इंडिया में, 1892। और इस एक्ट ला करके क्या करा गया था, काउंसिल का साइज कितना कर दिया गया था, मैक्स टू मैक्स 16 हो सकता है, 16 से ज्यादा नहीं हो सकता था। अब क्या हुआ, 1990 का एक्ट ला करके साइज बढ़ा करके कितना कर दिया गया, 60। अब से इंडियन काउंसिल में, इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल जिसको हम लोग बोलते थे सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल या फिर इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल, वहां पे कितना मेंबर हो सकते हैं, 60। ठीक है, 60 मेंबर होंगे। अब ये 60 मेंबर में आप यहां पे देखो, इस 60 मेंबर में 33 मेंबर नॉमिनेटेड होंगे और 27 मेंबर इलेक्टेड, चुन करके आएंगे। कैसे चुनेंगे थोड़ी देर में मैं बताऊंगा, बस अभी आप इतना ध्यान रखो, ये जो 60 मेंबर आएंगे ना एडिशनल मेंबर, अब जो काउंसिल में सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में ये 60 मेंबर होंगे, ये कहां से आएंगे, 33 मेंबर नॉमिनेटेड होगा किसके द्वारा, गवर्नर जनरल। किसके द्वारा होगा, गवर्नर जनरल के द्वारा, और 27 मेंबर इलेक्टेड होंगे।
ठीक है, 60 मेंबर में से आप इसको ध्यान रखना। अब देखो 33 मेंबर जो इलेक्टेड होंगे ना, इसमें से 28 ऑफिशियल्स होंगे एंड 5 मेंबर नॉन ऑफिशियल्स होंगे। तो आपको मैं थोड़ा सा ऑफिशियल्स नॉन ऑफिशियल बता देता हूँ। ऑफिशियल मतलब नाम से क्लियर है, जो ऑफिस में काम करता होगा, कौन सा ऑफिस? ब्रिटिश का ऑफिस, मतलब जो कि उस टाइम पे Government of India में, अ, मेंबर होगा, ऑफिशियल्स होगा। किसका? सरकार में जो काम करता होगा, जैसे मिलिट्री में काम करता होगा, कोई सिविल सर्वेंट्स होगा या फिर ब्यूरोक्रेट्स होगा, तो वो हो गया ऑफिशियल्स। नॉन ऑफिशियल्स कौन हो गया? जो इंडियंस हो या फिर जो बहुत, अ, बड़ा लॉयर हो या उस टाइम पे बहुत बड़ा लीडर हो, इंडियन नेश-, अ, इंडियन नेशनल कांग्रेस का मेंबर हो, तो वो जो बड़े लोग होते थे, अ, जो ये ध्यान रखना, वो अच्छा नॉमिनेट कर रहा है ना उसको, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, एक वर्ड होता है ना चमचा टाइप को बोलने के लिए क्या होता है, कठपुतली। तो ये वैसे ही 5 लोगों को गवर्नर जनरल नॉमिनेट करते थे जो कि ब्रिटिश का कठपुतली होता था। नाम के लिए कि नॉन ऑफिशियल्स जो कि, अ, सरकार में नहीं है, ऑफिशियल्स मतलब जो सरकार में वो हो गए 28 लोग, और नॉन ऑफिशियल्स कौन हो गया जो सरकार में नहीं है। तो 60 लोग का आपको समझ में आ गया कहानी। अब हम लोग यहाँ पे चलते हैं, डिटेल करेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे जो मैं पीडीएफ बनाता हूँ उसमें सब कुछ ट्राई करता हूँ मैं लिख दूं, ताकि आप जब घर जाके दोबारा पढ़ो तो आपको दिक्कत ना हो। चलो, ये जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल था ना, अब इसका हम लोग थोड़ा सा अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको आइडियाज क्लियर होगा। सबसे पहले देखो ऑफिशियल मेंबर और non official member. Non official आप पहले ही समझ गए थे। नॉन ऑफिशियल मेंबर जो कि गवर्नमेंट में मेंबर ना हो, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जो ना हो, उसको हम लोग बोलेंगे नॉन ऑफिशियल। और ऑफिशियल किसको बोलेंगे? जो कि Government of India, कब का Government of India? आज का नहीं, 1919 का Government of India में जो मेंबर होगा उसको हम लोग बोलेंगे ऑफिशियल। तो देखो इस ऑफिशियल मेंबर में 28 तो नॉमिनेटेड ऑफिशियल्स थे भाई, 28 नॉमिनेटेड और 27, अभी इधर चलेंगे हम लोग, पहले अभी इधर देखो आप। अब ये 28 नॉमिनेटेड ऑफिशियल्स हैं, तो मतलब ऑफिशियल मतलब Government of India के ऑफिसर्स होंगे इसमें। इसको नॉमिनेट कौन करेगा? गवर्नर जनरल, ठीक है, गवर्नर जनरल। और इसमें देखो 37 है ना, इसमें से 9 हो गए एक्स ऑफिशियो। एक्स ऑफिशियो का मतलब हो गया इसमें गव-, गवर्नर जनरल और उसके काउंसिल, और उसके काउंसिल में कितने लोग होते थे? 6। एक अपना गवर्नर जनरल, 6 1 7, और एक कमांडर इन चीफ जो गया 7 1 8। और जहां पे <clears throat> मीटिंग कराया जाएगा वहां के एक प्रोविंस के मेंबर होंगे, वो हो गए 7 1 8। तो टोटल 8 1 9, 6 2 8 1 9, तो 9 मेंबर तो ये हो गए। ये हो गए एक्चुअली एग्जीक्यूटिव। ये कौन हो गए भाई? ये हो गए एग्जीक्यूटिव। ये कौन हो गए? एग्जीक्यूटिव, ठीक है, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं एग्जीक्यूटिव ऑफिशियो, ठीक है।
अभी हम लोग बात किसकी कर रहे हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल में देखो आप 28 लोग हो गए, ये 28 लोग हो गए लेजिस्लेटिव काउंसिल में, 28 लोग जो नॉमिनेट करेगा गवर्नर जनरल। अब देखो जिसको इलेक्ट, इलेक्ट कौन करेगा, कहां से इलेक्ट होके आएगा, अब हम लोग ये थोड़ा सा पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा इलेक्शन वाला कहानी पढ़ेंगे, अब इसको आप थोड़ा ध्यान से समझिएगा। ये इलेक्ट होकर यहाँ पे कहां से लोग आएंगे। आपने क्या पढ़ा था, 1892 का जो एक्ट है उसमें इलेक्शन का कोई प्रोविजन नहीं था, आपने ये पढ़ा था ना। इस वाले में इलेक्शन का प्रोविजन है, ये आपको समझ में आएगा। थोड़ा सा आप पहले यहाँ पे ध्यान दो। इलेक्टेड नॉन ऑफिशियल मेंबर कितने थे, 27। कितने थे भाई, 27। मतलब इसको इलेक्ट करा जाएगा, इलेक्ट करे हुए 27। और इसमें देखो अभी मैंने आपको बताया था ना, 5 मेंबर ऐसे होते थे जो कि नॉन ऑफिशियल्स होते थे, इंडियन होते थे वो, और लॉयर हो गए या फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस के मेंबर हो गए। तो वैसे 5 जो कठपुतली होता था ब्रिटिश का, उसको भी ये लोग इलेक्ट कर लेते थे। तो ब्रिटिश देखो कैसे उस टाइम पे, उस टाइम ढिंढोरा पीटते थे। देखो भैया हमारे यहाँ अट्ठाईस, 28 लोगों को हम लोग नॉमिनेट कर रहे हैं जो कि ब्रिटिश सरकार का होगा, और इसके अलावा जो रेस्ट आप देख रहे हो ये तो ऑफिशियल से इंडियंस ही है इलेक्टेड। 27 लोग ये हो गए, 5 आप यहां से हो गए, 27 5 कितना हो गया भाई, 32। तो मेजोरिटी किसका हुआ, आप यदि यहां से देखो तो 27 5 हो गया, 27 प्लस 5 हो गया 32, और इनका देखो 28, तो मेजोरिटी तो इनका हो गया देखो तो। लेकिन नहीं, आपको क्या देखना है यहाँ पे, ये 5 लोग जो हैं यहाँ पे, ये तो कठपुतली हैं गवर्नर जनरल के, तो ये ऑफिशियल्स हो गए उनके, ब्रिटिश, अ, गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हो गए जो कि मिलिट्री से आएंगे। देखो 28 5 33, तो मेजोरिटी ऑलवेज इनका ही होता था। आप 28 5 कर दो, 28 ये और उनके कठपुतली इंडियंस ये, या जो भी यहाँ का नॉन ऑफिशियल मेंबर होते थे 5, वो हो गए। तो 28 इनके पास और 27 ये, तो मेजोरिटी ऑलवेज इनका होता था। ये उस टाइम पे इस बात को ढिंडोरा पीटते थे। अब ना हम लोग को समझ में आ रहा है कि ऐसा होता था, लेकिन उस टाइम पे ये क्या ढिंडोरा पीटते थे कि हम लोग ज़्यादा इंडियंस को non, non officials, elected non officials को हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा सीट दिए हुए हैं, बट ये, अ, गलत था। खैर चलो, अब ये आपने क्या देखा यहाँ पे, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में 27 नॉन इलेक्ट, इलेक्टेड नॉन ऑफिशियल्स होते थे। अब ये नॉन ऑफिशियल्स 27 लोग कहां से आएंगे देखो, तो सबसे पहले हो गया जनरल इलेक्टोरेट्स। जनरल इलेक्टोरेट में क्या हो गया, अभी 13 लोग देखो कहां से आएंगे, 13 जनरल इलेक्टोरेट्स मैं बताऊंगा आपको इलेक्टोरेट्स, और 6 क्लास इलेक्टोरेट्स एंड 2 स्पेशल इलेक्टोरेट्स और 6 हो गया communal electorates.
अब इसको समझो आप, ये जो तेरह लोग आएंगे, थर्टीन पीपल्स आएंगे, थर्टीन मेंबर जो आएंगे सत्ताईस के लिए, अब ये कहाँ से आएंगे? तो उस टाइम मैंने आपको बताया था, उस टाइम पे प्रोविंसेस होते थे। अभी आप नीचे मैप देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे प्रोविंस देख रहे हो ना, यहाँ पे आप देखो बंगाल को देखो, बंगाल देखा आपने, मद्रास देखो आप, बॉम्बे देखो आप, और यूनाइटेड प्रोविंस देखो। हर एक जगह से दो दो मेंबर ले लिए, तो दो दो चार दो छः दो आठ, तेरह में आठ आ गए यहाँ से, तेरह में आठ आप मेंबर आ गए ना, थर्टीन में एट पीपल आ गए। अब हम लोग देखते हैं, ले लो यहाँ पे पंजाब, यहाँ पे ले लो बिहार, यहाँ पे ले लो असम, और यहाँ पे ले लो सेंट्रल प्रोविंसेस, और ये ले लो बर्मा। अब सब जगह से एक एक ले लेंगे, एक एक एक, दो दो तीन दो पाँच, पाँच तो हो गए, तेरह आठ पाँच कर दो, कितना हो गए तेरह। तो देखा आपने, ये जो तेरह जनरल इलेक्टोरेट्स का मतलब ये हो गया, उस टाइम पे जो इंडिया में प्रोविंसेस था, उस टाइम पे जो इंडिया में प्रोविंसेस था, वहां से जो मेंबर आएंगे, वहां के प्रोविंशियल असेंबली से जो मेंबर आएंगे, वहां पे जो प्रोविंशियल असेंबली से मेंबर आएंगे, उसको हम लोग बोलते थे जनरल इलेक्टोरेट्स। तो आपसे कोई पूछे कि बताओ भाई 1909 में जनरल इलेक्टोरेट्स कहाँ से आते थे, तो आपको ये बताना पड़ेगा कि एट मेंबर, मतलब दो दो मेंबर बंगाल, मद्रास, बॉम्बे और यूनाइटेड प्रोविंसेस दो दो मेंबर आते थे, और एक एक मेंबर कहाँ से आते थे? Punjab, Bihar, Assam, central provinces and Burma, ये सब जगह से एक एक मेंबर आते थे चुन के। फिर उसके बाद है क्लास इलेक्टोरेट्स, है ना, क्लास इलेक्टोरेट्स। अब देखते हैं हम लोग क्लास इलेक्टोरेट्स। क्लास इलेक्टोरेट्स क्या होता है? देखो नाम से क्लियर है कि एक कोई क्लास के लोग आते होंगे यहाँ पे ना, तो यहाँ पे देखो Bengal, Madras, United Province, Central Province, ये हर एक जगह से एक एक जमींदार, जमींदार <clears throat> जमींदार लोग यहाँ से, मतलब आप बोल लो लैंडलॉर्ड जो होते थे, वो यहाँ से मेंबर भेजा करते थे। इसके बाद है स्पेशल इलेक्टोरेट्स। स्पेशल इलेक्टोरेट्स मतलब किसी स्पेशल, मतलब यहाँ पे ट्रेड और कॉमर्स, मतलब चैम्बर ऑफ, आप इसको बोलो Calcutta, sorry sorry Calcutta chamber of commerce और कल, बॉम्बे चैम्बर ऑफ कॉमर्स, यहाँ से एक एक मेंबर, यहाँ से एक मेंबर, यहाँ से, तो दो मेंबर यहाँ से हो गए। और उसके बाद communal electorates में क्या होता है, देखो आपने क्या पढ़ा था सेपरेट, आपको मैंने सेपरेट बताया था क्या? नहीं, नहीं बताया। देखो मुस्लिम एलिट क्लास जो थे ये लोग डिमांड कर रहे थे separate electorates का। आपको मैं वहाँ शायद बताना भूल गया, तो मैं आगे एक्सप्लेन वैसे करने वाला था, करूँगा ही। तो Muslims लोग जो थे, एलिट Muslims लोग जो कल आगे चल के मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन करते हैं, वो लोग डिमांड कर रहे थे कि हमको रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए, उसके लिए आ, हम लोग को स्पेस separate इलेक्टोरेट दे दो, ऐसा ये लोग डिमांड कर रहे थे। खैर मैं भी थोड़ी देर में वो बताऊंगा, अभी के लिए समझो छह लोग जो थे उसमें से मुस्लिम इलेक्टोरेट से आते थे, ठीक है। सिक्स मेंबर कहाँ से आते थे? मुस्लिम इलेक्टोरेट से, वो आपको थोड़ी देर में समझ में आएगा। और ये जो छह इलेक्टोरेट्स है, इनका डिमांड था ना, इनका डिमांड था ये एक्ट 1909 आने से पहले Muslims लोग 1906 में क्या डिमांड कर रहे थे, हम लोगों को, Muslims लोगों को सेपरेट इलेक्टोरेट दो। तो ये डिमांड देखो इनका यहाँ पूरा हो जाता है, इनको यहाँ पे सेपरेट इलेक्टोरेट्स मिल गया ना, तो एक डिमांड इनका पूरा हुआ भाई, बिल्कुल हो गया। चलो इनका डिमांड पूरा हो गया भाई। तो ये छह लोग कहाँ से आएंगे भाई? ये छह लोग आएंगे, देखो दो कहाँ से आएंगे? बंगाल से, two from Bengal and one from Bombay, Madras, Bihar, Orissa and United Provinces. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो साठ लोग थे ये आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन टोटल स्ट्रेंथ कितना, इसको हम लोग बोलते हैं टोटल स्ट्रेंथ, टोटल स्ट्रेंथ हो गया सिक्सटी नाइन। कैसे? साठ लोग तो ऐसे हो गए, अट्ठाईस और इधर ले लो आप बत्तीस, अट्ठाईस बत्तीस कितना हो गया सिक्सटी, अब प्लस नौ लोग हो गए एक्स ऑफिशियो, जिसमें कि आपका गवर्नर जनरल, उनके काउंसिल, कमांडर इन चीफ, और ये टोटल आप मिला दोगे तो सिक्सटी नाइन हो जाएगा। इसीलिए मैंने यहाँ पे आपको क्या लिख के दिया है, टोटल स्ट्रेंथ देखोगे सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल का तो कितना पे फिक्स हो गया सिक्सटी नाइन पे, और सिक्सटी नाइन पे इंक्लूडिंग कौन है, गवर्नर जनरल और उसके six ordinary member of his council and commander in chief and governor of the provinces, जहां पे मीटिंग होगा। अब हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे enlargement in the size of provincial legislative council. अभी आपने सेंट्रल पढ़ा था, अभी आपने सेंट्रल मतलब ये पूरे इंडिया की आपने बात करी थी, पूरे इंडिया के उस टाइम पे राजधानी होता था बंगाल, और बंगाल का सॉरी कलकत्ता होता था। तो यहाँ पे जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल था इसकी हम लोग बात कर चुके हैं। अब हम लोग किसकी बात करेंगे, प्रोविंस। उस टाइम पे जो जो प्रोविंस था, जैसे बंगाल था, मद्रास था, बॉम्बे था, था ना ये सब, पंजाब, बिहार, उड़ीसा, ये सारे प्रोविंसेस के बारे में हम लोग बात करेंगे। अब अब हम लोग प्रोविंशियल लेजिस्लेचर, ये सब प्रोविंस में लेजिस्लेचर भी तो था, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर उसको हम लोग बोलते थे, याद होगा आपको प्रोविंशियल लेजिस्लेचर, आई होप ध्यान में हो, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल एग्जैक्टली वैसे बोलते थे हम लोग प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव। अब उसके बारे में बात करेंगे। तो ये एक्ट ला करके क्या करा गया भाई, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को भी इसका जो साइज था, इसका साइज को भी इंक्रीज कर दिया गया। अब हम लोग देखेंगे कैसे। देखो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली में भी आपने इतना सारा पढ़ के रखा है, इन प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली में भी तो एडिशनल मेंबर होता था। तो देखो आपको मैं इस यहाँ पे मैप में दिखाता हूं। देखो अभी मैं जो जो जैसे सबसे पहले देखो अभी मैं आपको बताने वाला हूं कि Bengal, Madras, Bombay, United Provinces, Bihar, Orissa, इन सब जगहों पे, इन सब जगहों पे कितना कर दिया गया। अब से यहां पे एडिशनल मेंबर कितने होंगे भाई, 50। कितना कर दिया गया, 50। एडिशनल मेंबर कितना कर दिया गया इन सब प्रोविंसेस में, 50। अब इसके बाद देखो कुछ प्रोविंसेस जो छोटा प्रोविंसेस था, जैसे पंजाब, बर्मा, असम और सेंट्रल प्रोविंसेस, वहां पे कितना कर दिया गया भाई, जैसे देखो सेंट्रल प्रोविंसेस, बर्मा, पंजाब, असम, ये सब प्रोविंसेस में क्या कर दिया गया, कितना कर दिया गया, 30। देखो मैं मैप पे हमेशा इसलिए बताता हूं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए मेरी बात, मैं कहाँ की बात कर रहा हूं। तो दो चीज देखें, साइज को कितना बढ़ा दिया हम लोग, Bengal, Madras, Bombay, United Provinces, Bihar, Orissa में कितना कर दिया, 50। अब Punjab, <clears throat> Burma, Assam, central provinces में कितना कर देते हैं हम लोग, 30। कहानी खत्म। और हर एक काउंसिल में both official and non official member रहेंगे। ऑफिशियल और नॉन ऑफिशियल मेंबर तो अभी जस्ट मैंने समझाया, ऑफिशियल जो कि सरकार के लोग होंगे, जैसे सरकार के सर्वेंट हो गए, सिविल सर्वेंट हो गए, सरकार में जो ब्यूरोक्रेट्स होंगे वो हो गए। नॉन ऑफिशियल मेंबर जो कि सरकार में नहीं होंगे, सिंपल। चलो मैं यहाँ पे अपन, आपको एक एग्जांपल दे देता हूं बंगाल प्रोविंसेस का। बंगाल प्रोविंस में, बंगाल प्रोविंस में आपने क्या पढ़ा था, बंगाल, बॉम्बे, मद्रास, ये सब प्रोविंस में कितना कर दिया गया था, 50। एडिशनल मेंबर कितना हो सकते हैं भाई, 50। तो यहां पे मैंने एक एग्जांपल ले लिया है बंगाल का। तो बंगाल में टोटल कितना था, 55। कितना था भाई, था ये 50 ही। जैसे आपने वहां क्या पढ़ा था, 60, लेकिन प्लस 9 मेंबर आपने पढ़ा था एक्स ऑफिसो का ना, जिसमें एग्जीक्यूटिव होते थे। उसी तरह से यहां भी थे 50, लेकिन एक्स ऑफिसो हो गए इसमें 5। देखो यहां पे ये एक्स ऑफिसो हो गए 5, इसमें कौन होते होंगे, गवर्नर और उसके काउंसिल, गवर्नर और उसके काउंसिल। ठीक है, आई होप यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। देखो बंगाल प्रोविंस में भी, बंगाल प्रोविंस में भी सेम जैसे आप सेंटर में देखे थे ना, सेंट्रल लेजिस्लेटिव में सेम वही सीन यहां भी था। देखो ऑफिशियल मेंबर और non official member, official non official में कोई डिफरेंस आपको अभी पता है, कोई इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ऑफिशियल मेंबर होते थे जो कि गवर्नर के द्वारा नॉमिनेटेड होते थे। ये कितने मेंबर थे, मैं यहाँ पे बंगाल प्रोविंस का एग्जांपल दे रहा हूँ, रेस्ट आपको यहाँ पे ये चार्ट मैंने दे दिया पीडीएफ में, आप वहाँ पे देख सकते हो। ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में यहाँ से कुछ नहीं है ना, बस मैं समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ, ठीक है। जैसे वहां पे आपने पढ़ा ना एग्जैक्टली वैसा ही फ्लो चार्ट ये भी है, आप इसको यहाँ पे देख के समझ सकते हो। ऑफिशियल मेंबर ये नॉमिनेटेड है, मतलब गवर्नर के द्वारा नॉमिनेटेड होगा, इलेक्टेड जो कि जैसे आपको मैंने वहां बताया था ना, प्रोविंस से लोग इलेक्ट होके आते थे, आपको याद था ना। इसमें भी आप पढ़ोगे क्या क्या पढ़ोगे, जनरल इलेक्टोरेट, उसके बाद आप पढ़ोगे क्लास इलेक्टोरेट, उसके बाद फिर आप पढ़ोगे स्पेशल इलेक्टोरेट। पढ़े थे ना आप वहां पे जनरल इलेक्टोरेट में लोग चुन के आते थे कहाँ से, प्रोविंसेस में, तो यहाँ पे प्रोविंस के अंदर जो बॉडीज होगा म्यूनिसिपैलिटीज वहां से चुन के आएंगे, है ना। एक पर्टिकुलर क्लास में जैसे जमींदार क्लास के लोग वहां से आएंगे। तो खैर, तो आई होप ये आपको समझ में आया होगा। यहाँ पे एक चीज क्या ध्यान रखना है आपको, ये जो एक्ट था ये एक्ट इंपावर किसको कर, ये एक्ट पावर देता है, इंपावर कर देता है गवर्नर को कि आपको यदि कभी आप ऐसा कुछ कानून बना रहे हो जिसमें कि आपको एक्सपर्ट का जरूरी है, तो उस केस में आप एक्सपर्ट मेंबर अपॉइंट कर सकते हो। मान लो कभी-कभी क्या होता है, कुछ आप ऐसा कानून बना रहे हो जहां पे कि उस एरिया का एक्सपर्ट चाहिए आपको। लेजिस्लेटिव असेंबली का तो मतलब ही होता है ना कि कानून बनाना। लेजिस्लेटिव काउंसिल का क्या मतलब है, जहां पे कानून बनेगा। तो कानून बनने में कभी आपको किसी एक्सपर्ट का जरूरी है तो आप एक्सपर्ट मेंबर को यहाँ पे अपॉइंट कर सकते हो। ये पावर किसको दे दिया गया, गवर्नर, और जहां पे लेफ्टिनेंट गवर्नर है उसको। आई होप ये आपको क्लियर होगा, ठीक है। यहाँ पे ये जो पॉइंट देख रहे हो आप, ये लिखा हुआ है। और आप कितना मेंबर तक को अपॉइंट कर सकते हो, दो। आप याद करो 1892 का जब काउंसिल एक्ट पढ़े थे, वहां पे आपने क्या पढ़ा था, खैर अभी मैं उसमें नहीं जाऊंगा, बहुत टाइम चला जाएगा। तो देखो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल को और क्या क्या कर दिया गया, डिस्कस एंड पास रिजोल्यूशन। अब बजट पे भी रिजोल्यूशन पास कर सकता है कौन, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल। और डिस्कशन भी हो सकता है सारे पब्लिक से इंटरेस्टेड वाले मैटर में। पहले आपको याद है जब क्वेश्चन पूछते थे ये लोग, क्वेश्चन पूछने का तो पावर मिल गया था 1892 में, लेकिन आप सप्लीमेंट्री क्वेश्चन नहीं कर सकते। जैसे मान लो कि कोई एग्जीक्यूटिव से सवाल किया, कोई लेजिस्लेटिव काउंसिल, आपने पढ़ा था ना, दो होता था एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेटिव। मान लो कोई लेजिस्लेटिव काउंसिल सवाल किया एग्जीक्यूटिव से, जवाब दे दिया। फिर उसके बाद काउंटर क्वेश्चन आप नहीं कर सकते थे। फिर एक और क्वेश्चन सप्लीमेंट्री नहीं, जैसे हम लोग एग्जाम में लेते लिखते हैं ना एक पेज और ऊपर से एक पेज और, वो क्या कहलाता सप्लीमेंट्री। इसी तरह से आप सप्लीमेंट्री क्वेश्चन नहीं पूछ सकते, एक क्वेश्चन आपने पूछ लिया कहानी खत्म, दूसरा क्वेश्चन नहीं पूछ सकते। ऐसा सिस्टम था 1892 में। लेकिन ये एक्ट ला करके 1909 एक्ट ला करके आप सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछ सकते हो, आप सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछ सकते हो और रिजोल्यूशन भी आप ला सकते हो, रिजोल्यूशन भी मूव कर सकते हो, किससे, लोन से रिलेटेड, लोकल बॉडीज के लोन से रिलेटेड। लेकिन फिर यहाँ पे गवर्नर जनरल के पास पावर था, वो डिस्कशन को डिसअलाउ कर सकता है, किससे रिलेटेड, बजट से रिलेटेड। आप इसको ध्यान रखिएगा। <clears throat> आगे पढ़ने वाले हम लोग। अब यहां से क्या होता है, इनडायरेक्ट इलेक्शन का सिस्टम इंट्रोड्यूस होता है, सिस्टम ऑफ इनडायरेक्ट इलेक्शन। देखो आपने क्या पढ़ा था 1892 वाले में, क्या पढ़ा था कि इलेक्शन तो वहां पे दिख रहा था अपने को, इनडायरेक्ट इलेक्शन वहां पे दिख रहा था, लेकिन एक्ट में कहीं यूज नहीं था ये वर्ड इलेक्शन, है ना। इलेक्टिव प्रिंसिपल तो अपने को दिख रहा था वहां पे, लेकिन कहीं पे इन वहां पे इलेक्शन यूज नहीं था, है ना, इनडायरेक्ट इलेक्शन वहां पे होता था। तो अब हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, 1909, 1909 में ये इलेक्शन का जो प्रिंसिपल है, इलेक्टिव प्रिंसिपल जो है, यहाँ पे इंट्रोड्यूस करा जाता है सेंट्रल के लिए as well as provincial legislative council के लिए। आई होप ये समझ में आ रहा होगा, और यदि समझ में आ रहा तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कमेंट्स करना। आप यहाँ तक भी यदि पढ़ रहे हो तो एक बार दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आई होप बहुत सीरियस स्टूडेंट हो आप, यदि यहाँ तक भी देखते आ गए हो तो। देखो सेल्फ स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो आप जब ये पढ़ रहे हो, यहाँ तक भी आ गए हो, तो मेरा एक छोटा सा एडवाइस है, जो आपको पीडीएफ मिलेगा ना Telegram पे जाके आप डाउनलोड कर लेना, उसको एक से दो बार एटलीस्ट आप देखना। ऐसा नहीं ये लेक्चर देख लिया कहानी ख़त्म, फिर तो फिर कोई मज़ा ही नहीं है, भूल जाओगे सब कुछ। लेकिन आप यदि एक बार दो बार पीडीएफ देख लिए तो आपको काम हो जाएगा। तो देखो इस एक्ट लाने के बाद इनडायरेक्ट इलेक्शन का सिस्टम स्टैब्लिश हो जाता है, स्टार्ट हो जाता है। कहाँ पे कहाँ पे इंट्रोड्यूस करा जाता है, central as well as provincial legislative assembly में। आई होप यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। <clears throat> और आपने क्या पढ़ा था, 27 आउट ऑफ 69, 69 में 27 लोग इलेक्ट हो रहे थे ना। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, ये देखो, यहाँ आपने पढ़ा था ना 27 लोग इलेक्टेड थे, है ना, 27 लोग इलेक्टेड थे, आपने ये ऑलरेडी पढ़ रखा है। अब यहाँ पर आप देखोगे ये जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में 27 लोग इलेक्टेड थे, <clears throat> ये कैसे यहाँ पे इलेक्ट होके आए ये हम लोग पढ़ेंगे। इलेक्शन कैसे, इनडायरेक्ट इलेक्शन कैसे होता था, इनडायरेक्ट इलेक्शन का क्या सिस्टम था, हम लोग ये पढ़ेंगे, ठीक है। ठीक है, अब देखो डायरेक्ट इलेक्शन क्या होता है। इलेक्शन में जब पीपल्स, कॉमन पीपल हम लोग जब चूज करेंगे तो वो होता है इलेक्शन। यहां पे देखना आप इनडायरेक्ट इलेक्शन आपको नजर आएगा। <clears throat> हो, और यहाँ पे आपको ना डबल इनडायरेक्ट इलेक्शन भी दिखेगा, डबल इनडायरेक्ट इलेक्शन दिखेगा। सुप्रीम लेजिस्लेटिव काउंसिल मतलब हो गया सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल। यहाँ पे कैसा होता था, इनडायरेक्ट डबल, मतलब डबल इनडायरेक्ट इलेक्शन। कैसे, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। देखो आप, आप कभी ये सोचे हो कि 1909 में सर आपने बोला 27 लोग अपॉइंट, सॉरी 27 लोग इलेक्ट होंगे किसके लिए, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए। सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल के 27 लोग, 1909 की बात कर रहा हूं मैं, इस टाइम पे इलेक्ट होंगे। तो कैसे होंगे ये इलेक्ट, कैसे होते थे, मैं ये आपको इलेक्शन प्रोसेस दिखाता हूँ। अभी तो आपको पता है हम लोग चुनते हैं अपने एमपीज को, वो जाते हैं पार्लियामेंट बैठते हैं फिर कानून बनाते हैं। उस टाइम पे कैसे होता था, तो जो सबसे पहले तो निचली लेवल पे मैं बताता हूँ, एकदम बॉटम लेवल पे क्या होता था, जो गांव में विलेज में जो टैक्स पेयर होते थे, जो रेवेन्यू देते थे गवर्नमेंट को, सिर्फ उन्हीं को वोट देने का राइट था। फ्रेंचाइजी सबके पास नहीं था, सब वोट नहीं कर सकता था। जो टैक्स देते थे ना वो सिर्फ वो इलेक्ट कर सकते थे। तो सबसे निचले लेवल पे जो विलेज में टैक्स देते थे वो इलेक्ट करते थे मेंबर किसके लिए, म्युनिसिपैलिटी के लिए या फिर डिस्ट्रिक्ट बोर्ड लोकल बॉडीज के लिए वो मेंबर चुनते थे। इसको भूल जाओ, बहुत सारे बुक में आपको ये मिलेगा नहीं, फिर भी मैंने दे दिया आपको समझने के लिए। तो चलो हम लोग सीधे चलते हैं। ये जो मेंबर होते थे म्युनिसिपैलिटीज का, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड का, लोकल बॉडीज का, वो इलेक्ट करते थे अपने में से ही प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल को। प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी आपने देखा था ना, कुछ लोग इलेक्ट होके जाते थे। ये हर एक प्रोविंस, जैसे मान लो बंगाल है वहाँ का अलग है, बॉम्बे का अलग है। जैसे मान लो एग्जाम्पल ले लेते हैं, चलो हम लोग यहाँ पे मैंने लिखा भी था, देखो आपको मैं दिखाई देता हूँ तो आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे देखो मैं ब्लैक ले लेता हूँ। इलेक्टेड ऑफिशियल्स कितना है, 28 है ना। तो ये जो प्रोविंशियल काउंसिल में, मतलब बॉम्बे प्रोविंशियल, कहाँ गया भाई, Bombay sorry Bengal provincial legislative assembly में प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। बंगाल प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में कितने लोग इलेक्ट होंगे भाई? 28 लोग। ये लोग भी कहां से आते होंगे 28 लोग? तो ये जो आप देख रहे हो ना डिस्ट्रिक्ट बोर्ड, म्युनिसिपैलिटी के मेंबर, ये लोग जाके चुनते हैं किसको भाई? ये प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली। फिर ये जाके फर्दर प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल वाले जाके फर्दर किसको इलेक्ट करते हैं भाई? ये इलेक्ट करते हैं सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में। जो आपने देखा था ना, ये टोटल 27 लोग आते हैं, तो कहाँ से आते हैं? ये लोग इलेक्ट करते हैं। 28 नहीं, टू बी एग्जैक्ट आप ले लो तो 13, ठीक है, टू बी एग्जैक्ट लोगे तो thirteen, thirteen peoples central legislative assembly में जो जाते हैं, आपने पढ़ा था ना, दो दो लोग करके आते थे बॉम्बे से, मद्रास से, दो दो लोग करके आते थे ना जनरल इलेक्टोरेट्स में, तो वो ऐसे ही जाते थे। उनको कौन प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली चुनता था। ये पीडीएफ को आप एक बार गौर से देखो तो आपको क्लियर हो जाएगा, पूरा क्लियर हो जाएगा। ये देखो एक बार आप ये पीडीएफ को देख लो, जब तक मैं इरेज कर रहा हूँ आपको बहुत अच्छे से ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। Member of municipalities district board वो इलेक्ट कर देते थे प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए। अब प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली में से ये लोग इलेक्ट करके भेज देते थे कहाँ पे? Central legislative assembly. तो आप सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में देखो जाने के लिए कितना बार इनडायरेक्ट इलेक्शन हो रहा है। एक बार यहाँ दिख रहा है आपको, एक बार यहाँ दिखा, दो बार हो गया ना, डबल इनडायरेक्ट। देखो एक बार यहाँ इलेक्ट कर रहे हैं ये लोग, एक बार यहाँ इलेक्ट कर रहे हैं, डबल इनडायरेक्ट दिख गया कि नहीं? चलो अब हम लोग देखेंगे सेपरेट, हाँ भाई, separate electorate and special electorates. आपने क्या देखा था? स्पेशल इलेक्टोरेट्स देख लिया था आपने, और 27 इलेक्टेड मेंबर आपने देखा था सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, twenty seven, twenty seven elected member थे सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, जिसमें कि आपने देखा था 6 स्पेशल थे, है ना, स्पेशल इलेक्टोरेट्स। उसके बाद आपने देखा था separate electorates Muslims लोगों के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट्स। अब थोड़ा सा मैं आपको सेपरेट इलेक्टोरेट बता देता हूं। देखो सेपरेट इलेक्टोरेट क्या होता है, सेपरेट, सेपरेट इलेक्टोरेट क्या होता है, सबसे पहले आप समझो इलेक्टोरेट का मतलब होता है कॉन्स्टिट्यूएंसी। इलेक्टोरेट का मतलब कॉन्स्टिट्यूएंसी। मैं एग्जांपल देता हूं, देखो ये मान लो पटना, पटना आई होप आप जानते होंगे, बिहार की राजधानी। तो ये मान लो कि पटना एक इलेक्टोरेट, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ठीक है, और इसका पॉपुलेशन मान लो थाउजेंड है, एक हज़ार लोग हैं, और उसमें से फाइव हंड्रेड Muslims कम्युनिटी के हैं, टू हंड्रेड क्रिश्चियन कम्युनिटी के हैं, हंड्रेड सिख कम्युनिटी के एंड टू हंड्रेड हिंदू कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पे मान लो सेपरेट इलेक्टोरेट कर, मान लो यहाँ पे सेपरेट इलेक्टोरेट मिल जाता है मान लो Muslims कम्युनिटी को, सपोज कर लो। तो यहाँ पे इलेक्शन कॉन्टेस्ट और वोटिंग का राइट सिर्फ किसको मिलेगा? मुस्लिम कम्युनिटी के लोग। तो जो पाँच सौ लोग हैं यहाँ पे, जो फाइव हंड्रेड लोग हैं, सिर्फ यही लोग वोट कर सकते हैं, ठीक है। और मान लो यहाँ पे जो कोई कैंडिडेट खड़ा होगा इलेक्शन में, वो कौन हो सकते हैं? सिर्फ यही Muslims लोग में से ही कैंडिडेट इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर सकता है, ठीक है। ये होता है सेपरेट, एकदम लेमन और सिंपल भाषा में आप ये समझ लो, ठीक है। सेपरेट इलेक्टोरेट क्या होता है? जब आपको वोटिंग का राइट्स सिर्फ वोटिंग, वोटिंग का राइट्स भी सिर्फ आप ही को हो और इलेक्शन में कॉन्टेस्ट करने का भी राइट सिर्फ आपको हो, तो उसको हम लोग बोलते हैं सेपरेट इलेक्टोरेट्स। और ये किसको मिल गया था इस एक्ट के आने के बाद, नाइनटीन जीरो नाइन का एक्ट आने के बाद Muslims लोगों को, आपने देखा, और वो छह प्रोविंस से चुन के आते थे। अब हम लोग देखने वाले हैं जो इलेक्शन में वोट करते थे, वोट कौन कर सकता था? आपने देखा ना कि टैक्स पेयर वोट करते थे, टैक्स पेयर वोट करते थे किसको? म्युनिसिपल म्युनिसिपैलिटीज में और जो लोकल बॉडीज में मेंबर चुन के जाएंगे उसको कौन इलेक्ट करता था? टैक्स पेयर। और फिर म्युनिसिपैलिटीज से चुन के कहाँ भेजते थे ये लोग? प्रोविंशियल में, ठीक है। और प्रोविंशियल से कहाँ चुन के भेजते थे भाई? सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में। तो क्वालिफिकेशन क्या होगा वोटर का? सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में वोट करने के लिए कौन वोट कर सकता है? तो देखो वुमेन्स का तो कोई सीन ही नहीं है भाई, वुमेन्स कंप्लीटली बाहर थी। उसके बाद सिर्फ यहाँ पे कौन कर सकता था? वैसा वैसा लैंडलॉर्ड कर सकता था जो रेवेन्यू कितना पे करता था, मिनिमम लैंड रेवेन्यू कितना? टेन थाउजेंड, ठीक है, दस हजार रुपए का मिनिमम। और ये मद्रास के केस में पंद्रह हजार था, ठीक है। और जिनके पास टाइटल था, जैसे कि राजा का, नवाब का, जिनके पास टाइटल था, जिनके पास ऑफिस था, उनके पास वोटिंग राइट्स था। अब हम लोग देखेंगे क्वालिफिकेशन पढ़ने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो, अब कैंडिडेट कॉन्टेस्ट कौन कर सकता है, मतलब इलेक्शन में कौन खड़ा हो सकता था, किसको ये लोग चुनेंगे? दस हजार जो, ये तो समझ में आ गया, जो दस हजार से ज्यादा पे करेंगे वो चुनेंगे भाई। तो किसको, मान लो कि मैंने क्रिमिनल ऑफेंस किया, मुझे दस साल की सजा हो गई, तो क्या मैं इलेक्शन में खड़ा हो सकता हूं, क्या मैं जा सकता हूं? तो नहीं, आप नहीं जा सकते हो। यहां पे देखो, यहाँ पे मैंने लिख दिया, सबसे पहले तो आपको नॉट ब्रिटिश सब्जेक्ट होना चाहिए, उसके बाद फिर माइनर, फिर आप यदि 25 ईयर से कम हो तो नहीं हो सकते हो, अनसाउंड माइंड नहीं, आप बैंकक्रफ्ट ना हो, आपको यदि क्रिमिनल कोर्ट के द्वारा कोई सेंटेंस दिया हुआ है तो आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यदि आपको <clears throat> डिबार्ड किया हुआ है, मतलब लीगल प्रैक्टिस से आप डिसमिस किए गए हो तो आप नहीं कर सकते हो, या फिर किसी भी तरह का गवर्नमेंट सर्विस से आप डिसमिस करे गए हो तो भी आप नहीं इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर सकते हो। तो ये सब कुछ रिक्वायरमेंट था इलेक्शन में कॉन्टेस्ट करने के लिए। आई होप यहाँ तक क्लियर होगा। मैं थोड़ा सा फास्ट नहीं करूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा। चलो एक बार मैं फिर से आपको रिकॉल कर देता हूं। इंडिया को रूल करते थे कौन? वाइसराय, जिनका दो काउंसिल होता था, legislative council and executive council. Legislative council में आपने अभी जस्ट देखा 60 मेंबर और एग्जीक्यूटिव काउंसिल में 6 मेंबर होते थे, आपको याद है ना। और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन होते थे? जो कि इंग्लैंड में, लंदन में बैठते थे, जॉन मॉर्ले होते थे, जो कि 1905 से 1910 तक यहाँ पे रहे थे। और सेम लॉर्ड मिंटो यहाँ पे वाइसराय थे, जो कि 1905 से लेकर 1910 तक रहे थे। सेम जैसे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे ना, इनका भी काउंसिल होता था। कितने मेंबर का भाई? 15 मेंबर का इनका भी काउंसिल होता था। 15 मेंबर का इनका भी काउंसिल होता था। देखो यहाँ पे 15 मेंबर है। तो इस एक्ट आने के बाद, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि मैं बाद में बात करूंगा, तो अब वो वक्त आ गया है। इनका जो ये 15 मेंबर का काउंसिल था, इनको असिस्ट करने, देखो ये इंग्लैंड में बैठते थे ना, इनको असिस्ट करने के लिए, इतना बड़ा देश को रूल करने के लिए क्या एक अकेला इंसान कर सकता है? नहीं। तो इनको असिस्ट करने के लिए 15 मेंबर का काउंसिल होता था, जिसको हम लोग क्या बोलते थे? इंडिया काउंसिल। क्या बोलते थे इसको हम लोग? इंडिया काउंसिल। तो इंडिया काउंसिल में कितने मेंबर? 15 मेंबर। और अभी तक 1919 के एक्ट आने से पहले तक कोई मेंबर इसमें इंडियंस नहीं था। और इसी तरह से एग्जीक्यूटिव काउंसिल, जो वाइसराय का एग्जीक्यूटिव काउंसिल था, 1909 का एक्ट आने से पहले इसमें भी कोई मेंबर इंडियंस नहीं था। आपको ये बात ध्यान में रखना है। और ये एक्ट आने के बाद, मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि ये एक्ट आने के बाद आप क्या पढ़ते हो, आपने अभी पढ़ा था ना कि दो काउंसिल होता था, लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल। लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव। ये एक्ट आने के बाद लेजिस्लेटिव काउंसिल में तो चेंजेस हुआ ही हुआ, चेंजेस करके 60 तो कर ही दिया गया यहाँ पे, और यहाँ पे एग्जीक्यूटिव काउंसिल में भी चेंजेस होता है। और क्या चेंजेस होता है एग्जीक्यूटिव काउंसिल में भैया? तो एग्जीक्यूटिव काउंसिल में ये चेंजेस होता है कि अब से एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, मतलब जो इंडिया के वाइसराय होंगे, इंडिया के जो वाइसराय होंगे उसके एग्जीक्यूटिव काउंसिल में इंडियंस को अपॉइंट करा गया पहली बार। ये Indian Council Act 1909 के आने के बाद फर्स्ट टाइम इंडियंस को इसमें अपॉइंट करा गया। तो सबसे पहले सत्येंद्र सिन्हा थे, जो कि एडवोकेट थे, आप बोल सकते हो लॉयर थे बंगाल में, और इनको अपॉइंट करा गया एज ए लॉ मेंबर। क्या अपॉइंट करा गया भाई? एज ए लॉ मेंबर। कहां पे?
वायसराय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में। आई होप यहाँ तक कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। अच्छा, इसको अपॉइंट कौन किए थे, किसके द्वारा करे गए होंगे ये? सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट. अब देखो, मैंने आपको बताया था कि जॉन मॉर्ले जो कि उस टाइम पे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, तो <clears throat> इनके काउंसिल में भी दो मेंबर को, दो मेंबर को अपॉइंट करा गया। <clears throat> इन दो इंडियन मेंबर को अपॉइंट करा गया, मिस्टर केसी गुप्ता और सैयद हुसैन बिलग्रामी, बिलग्रामी, ठीक है, सैयद हुसैन बिलग्रामी और केसी गुप्ता, ये दोनों सिविल सर्वेंट थे और ऑब्वियसली सिविल सर्वेंट ही जा सकता है। खैर, तो ये केसी गुप्ता और इनको अपॉइंट करा गया कहाँ पे भैया? इंडियन काउंसिल में। अभी जस्ट मैंने आपको बताया था ना, इसको हम लोग क्या बोलते थे? इंडियन काउंसिल बोलते थे। अभी जस्ट मैंने आपको यहाँ पे बताया था, इसको इंडियन काउंसिल बोलते थे। और इसमें आप ये दोनों का नाम ध्यान रखना, बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और देखो, ये जो मुस्लिम्स डिप्यूटेशन था, इनका ये भी डिमांड था कि भैया तुम मुस्लिम मेंबर को गवर-, गवर्नर जनरल के काउंसिल में ऐड नहीं किए हो। तो फिर दूसरे व्यक्ति जो बने थे, पहला तो सत्येंद्र सिन्हा जी, ये हिंदूज थे, और इनके बाद जो, अ, मेंबर बने वो मुस्लिम्स ही थे। तो इनका भी डिमांड पहले बार में तो नहीं सुना गया, लेकिन दूसरे बार में सुन लिया गया। चलो अब हम लोग देखेंगे enlargement of the provincial executive. अभी मैंने आपको ये सारी बातें जो बताई, ये किसके लिए बताई थी? सेंट्रल लेवल पे ना, सेंट्रल लेवल पे ना वाइसराय होते थे। क्या प्रोविंस में वाइसराय होता था? नहीं होता था। इंडिया काउंसिल क्या प्रोविंस में होता था? नहीं, ये होता था सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के लिए। कहाँ? पूरे इंडिया के लेवल के लिए, मतलब सेंट्रल लेवल पे होती थी। तो अब हम लोग बात करेंगे, एग्जीक्यूटिव की बात कर रहे हैं, तो हम लोग अब थोड़ा सा बात करेंगे प्रोविंशियल एग्जीक्यूटिव के बारे में। ठीक है, आपने पढ़ा था ना गवर्नर का दो, एक होता है legislative council, sorry provincial legislative council, एक होता है प्रोविंशियल एग्जीक्यूटिव काउंसिल। तो इसमें तो चेंज हुआ ही था, हम लोग पढ़ ही चुके हैं अभी। क्या इसमें चेंज हुआ था? तो हाँ भाई बिल्कुल हुआ था। अब क्या चेंज इसमें हो गया था? तो एग्जीक्यूटिव काउंसिल में देखो एक गवर्नर और इसके अलावा दो मेंबर होते थे। ठीक है, एक गवर्नर और इसके अलावा दो, टोटल कितने मेंबर हो गए? तीन। तो ये हो गया बेसिकली दो मेंबर होते थे। तो ये एक्ट आने के बाद क्या करा गया, ये दो से कितना कर दिया गया भाई? चार। देखो बंगाल, मद्रास, बॉम्बे में एग्जीक्यूटिव काउंसिल को क्या कर दिया गया, एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर को इंक्रीज कर दिया गया कितना से भाई? दो से चार कर दिया गया। आप इसको ध्यान रखिएगा, दो से चार कर दिया गया।
<clears throat> अब हम लोग पढ़ने वाले हैं defects of the Indian Council Act. देखो अब जो मैं डिफेक्ट्स आपको बताने वाला हूँ, ये डिफेक्ट तय होगा कि अभी मैं थोड़ा टाइम देखता हूँ और वीडियो पॉज करके कि मैंने कितना देर पढ़ा दिया आपको। अ, यदि बहुत ज़्यादा <laughs> मैंने पढ़ा दिया होगा तो मैं थोड़ा सा डिफेक्ट कम करके बता दूंगा, थोड़ा थोड़ा करके मैं निकल जाऊंगा। यदि अपने पास टाइम होगा तो मैं थोड़ा सा डिटेल करके आपको डिफेक्ट बता दूंगा, आखिर ये एक्ट आने के बाद क्या डिफेक्ट था, ठीक है, शॉर्ट कमिंग्स क्या था ये एक्ट का, ये एक्ट को क्रिटिसाइज क्यों करा जाता है। अभी हम लोग क्रिटिसाइज करेंगे ये एक्ट को, है ना, तो टाइम देखता हूं मैं, उस हिसाब से हम लोग अभी करेंगे। चलो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं defects of the Indian Council Act 1909। मतलब ये एक्ट लाने के बाद इसमें क्या-क्या डिफेक्ट था ये पढ़ेंगे। सबसे पहले ये जो एक्ट है क्या करने का काम करा गया भाई, इंडिया को डिवाइड करने का काम करा गया ये, ये एक्ट लाने के बाद। <clears throat> जिसमें कि आपने देखा था क्या था, क्लास रिप्रेजेंटेशन देखा था आपने, फिर उसके बाद आपने क्या देखा था, अ, जैसे कि separate electorates देखा था। ये दोनों तीनों जो आप प्रोविजन देखे इस एक्ट में, ये साफ-साफ क्या कर रहा था, इंडियंस पीपल को डिवाइड कर रहा था कास्ट, अ, रिलीजन के बेस पे, है ना। कॉम्युनल और आप बोल सकते हो separate electorates क्या क्रिएट कर दिया, बहुत डिजास्टरस हुआ ये इंडिया के लिए। इसके बाद और दूसरा क्या होने लगा, जो अदर अदर रिलीजन थे वो भी डिमांड करने लगे separate electorates. जैसे सिख थे वो डिमांड करने लगे भैया तुम जैसे Muslims को दिए हो मेरे को भी दो, हमें भी दो, हम भी माइनॉरिटी हैं कंट्री में, है ना। तो ये हो गया। फिर उसके बाद आप देखोगे आ, ये एक्ट आने के बाद प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी उतना ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं हुआ। क्वेश्चन पूछना, देखो पहले क्या होता था, क्वेश्चन आप तो आप पूछ सकते हो, बजट पे भी क्वेश्चन पूछ सकते हो, लेकिन यदि चाहे प्रेसिडेंट तो वो डिसअलाउ कर सकता है। तो मतलब आप तो एक तरह से सिर्फ क्या कर रहे हो, इंफॉर्मेशन ले रहे हो, सिंपल है। क्या कर रहे हो भाई, आप सिर्फ एक तरह से इंफॉर्मेशन ले रहे हो, है ना। और आपने क्या देखा, लेजिस्लेटिव काउंसिल जो थे सेंट्रल पे और प्रोविंशियल लेवल पे, दोनों का साइज तो बड़ा हो गया, साइज दोनों का बड़ा हो गया, लेकिन फंक्शन, फंक्शन वहीं कमी था, फंक्शन में कोई चेंजेस ही नहीं हुआ। तो फंक्शन जो कंपनी, सॉरी, ब्रिटिश गवर्नमेंट को इसमें फंक्शंस में थोड़ा इंप्रूवमेंट लाना चाहिए, रिफॉर्म करना चाहिए, ये लोग वो नहीं कर पाए। तो फंक्शंस और पावर में कोई एक्सपैंड नहीं किया, सिर्फ ये लोग साइज में किया। तो ये भी एक तरह का क्रिटिसिज्म डिफेक्ट आप बोल सकते हो इस एक्ट का। उसके बाद आप देखो ये, ये गवर्नर पोजीशन और गवर्नर जनरल पोजीशन को क्या देता था, ये वीटो पावर, है ना, जो जिससे कि आप बोल सकते हो the governor position, general and veto power were not, not affected by the act.
देखो मेंबर लोग जो थे आपने देखा था, ये लोग डिस्कस कर सकते थे, है ना, ये लोग डिस्कस तो कर सकते थे बजट पे, लेकिन उसमें कोई चेंज नहीं कर सकते थे, उसमें कोई चेंजेस नहीं कर सकते थे, है ना। जैसे कि उसमें क्या था, आप एग्जीक्यूटिव से क्वेश्चन तो कर सकते हो लेकिन उसको कंपेल नहीं कर सकते, तो ये भी एक डिफेक्ट था। <clears throat> उसके बाद आपने क्या देखा, Morley Minto reform को ये क्या कर रही थी, डाइवर्ट कर रहा था इंडिया को। इसमें कोई डेवलपमेंट जैसे कि आपको मान लो करना चाहिए पॉलिटिकल इकोनॉमिकल, ये डेवलपमेंट कुछ नहीं, ये सिर्फ किधर खींच रहे थे ये लोग, हिंदू Muslims की तरफ खींच रहे थे, समझ रहे हो। ये कुछ डिफेक्ट था। आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और इसी तरह के लीगल अवेयरनेस वीडियोस के लिए और इसी तरह के लीगल सब्जेक्ट वीडियोस के लिए, हिस्ट्री के वीडियोस के लिए आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you so much for watching this video.